हेलो डियर स्टूडेंट, मैं अविनाश किशोर आपका एवीएन सर स्वागत करता हूं JEE Main के ऑफिशियल पेपर solution में। तो बच्चों, मैं पहले आपको डिस्क्लेमर दे दूं कि जो पेपर का solution है वो मैंने टाइप कर रखा है ताकि टाइम बचाया जा सके और थोड़ी फास्ट solution मैं आपके सामने पेश करने वाला हूं। तो जो बच्चे पहली बार देखने वाले हैं उनसे रिक्वेस्ट होगी कि आपको थोड़ा नॉलेज पुराने जो कॉन्सेप्ट है, जो फॉर्मूले हैं वो पता होना चाहिए, तभी समझ में आएगा आपको। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं फिर पहले क्वेश्चन के साथ। Okay, so this question is assertion reason. ठीक, मतलब ये सारे डिटेल्स इसमें लिखे हुए हैं, क्वेश्चन आप पढ़ सकते हैं, मैं रिपीट नहीं करूंगा ताकि फिर से वही बात है, वीडियो लंबी हो जाएगी। ठीक है, तो ये दो चीज़ें हैं, एक स्टेटमेंट है, दूसरा स्टेटमेंट है, आपको समझना है क्या उसकी एक्सप्लेनेशन है या नहीं, सही बात है या गलत बात है, ये सब आपको जानना है। ठीक है, तो देखिए इसमें लिखा हुआ है कि, अ, स्टेटमेंट नंबर वन कि एक पेंडुलम जो है जब माउंट एवरेस्ट पे ले जाते हैं तो वो फास्ट हो जाता है, ऐसी बात यहाँ पे लिखी हुई है, फास्ट हो जाता है। फास्ट का मतलब क्या है, उसको जो टाइम लग रहा है वो कम टाइम लग रहा है, यानी कि टाइम पीरियड उसकी डिक्रीज हो गई। तो टाइम पीरियड डिक्रीज हो रही है नहीं, ये हमें पता करना है। तो इसका रीजन लिखा हुआ है, the value of g is less at Mount Everest than its value on the surface of the earth. ये बात तो सही है, ये बात बिल्कुल सही है और ये एक्सप्लेनेशन हो सकता था, लेकिन आइए इसका टाइम पीरियड देखते हैं, फॉर्मूला क्या होता है, two pi root under L by g. तो time period is inversely proportional to root g. तो अगर जी की वैल्यू डिक्रीज होगी तो टी की वैल्यू इंक्रीज होनी चाहिए थी, और अगर टाइम बढ़ेगा, यहाँ लिख लेते हैं as g decreases so time period increases. अगर टाइम पीरियड बढ़ रहा है, टाइम पीरियड बढ़ रहा है, इसका मतलब उसको टाइम ज्यादा लगना चाहिए। तो इसमें क्या लिखा हुआ है, बिकम फास्ट। फास्ट का मतलब टाइम कम लग रहा है, लेकिन ये बात तो गलत है, है ना। तो अब यहाँ पे सेलेक्ट कर, कर लीजिए जो ऑप्शन आएगा। देखिए क्या है ऑप्शन, ऑप्शन नंबर फोर। ठीक, ऑप्शन नंबर फोर क्या है, A is not correct but R is correct. ठीक है, done. Alright, so units and dimension का क्वेश्चन जरा देखिए क्या लिखा हुआ है इसमें। आपको फ्रीक्वेंसी को रिलेट करना है, ये न्यू है, किस किस से रिलेट करना है, रेडियस से, डेंसिटी से और सरफेस टेंशन से। ठीक, आइए देखते हैं इसका solution क्या है। आपको ये पता होना चाहिए कि सरफेस टेंशन को हम कैसे डिफाइन करते हैं। सरफेस टेंशन जो होता है वो होता है फोर्स पर यूनिट लेंथ, सही है। अब इसकी डायमेंशन अगर आप देखें फोर्स की, देखो वैसे तो मैं काफ़ी बेसिक बता रहा हूँ, ये सब पता होगा सब आपको। ये है M L T minus two divide by L, L और एल कैंसिल, तो इसकी डायमेंशन आ गई। ठीक है, उसी तरह से रो, रो का मतलब डेंसिटी, डेंसिटी क्या होगा, mass per unit volume, mass per unit volume, तो mass per unit volume L minus three, ये यहाँ आ गया। अब सारे सारे पावर्स हो गए और कंपेयर करना शुरू कर दो आप।
ठीक है ना, कंपेयर करना शुरू कर दो। यहाँ पे के भी आप लिख सकते हैं, के कांस्टेंट है तो वो डायमेंशनलेस कांस्टेंट है, ठीक। अब कंपेयर करो, है ना, बेस है, पावर, पावर जो है जिनके बेस सेम है वो पावर ऐड या सब्ट्रैक्ट होंगे, वो आप कर सकते हैं। यहाँ के बाद बेसिक एल्जेब्रा चल रहा है, ठीक। कंपेयर किया, सॉल्व किया, आंसर आ गया यहाँ पे, ठीक है। बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे ज़्यादा टाइम नहीं दे रहा हूँ, मैंने पावर्स कंपेयर किए हैं, ठीक है, ओके। तो आंसर, आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थ्री ये रहा, डन है, okay. So another assertion reason question, दो स्टेटमेंट है, आपको बताना है कौन सी स्टेटमेंट सही है, अगर वो दोनों सही हैं तो क्या वो उसकी एक्सप्लेनेशन है या नहीं, ठीक। क्वेश्चन देखते हैं। Acceleration to gravity decreases as you go up और down from the earth surface, बिल्कुल सही बात है। तो क्या ये डिक्रीज या इंक्रीज सेम हाइट या डेप्थ पे सेम होगी, ये बातें सेकंड स्टेटमेंट में लिखी गई है। तो आपको मैं बता दूं इसका ग्राफ कैसा होता है, ऐसा होता है जी का ग्राफ, है ना। ये हो गया डेप्थ के नीचे, डेप्थ, डेप्थ के टाइम अर्थ के इनसाइड और ये आउटसाइड। तो जरा ध्यान से देखो, सेम वैल्यू अगर तुम लाते हो तो ये लीनियर वाली वैल्यू होती है और ये हाइपरबोलिक होती है। तो सेम हाइट और डेप्थ पे आपको नहीं मिलेगा वैल्यू, क्योंकि ये रेडियस है आर। इधर जाओगे, इधर जाओगे और इधर जाओगे तो सेम वैल्यू आपको नहीं मिलेगी, है ना। तो स्टेटमेंट टू फॉल्स है, ठीक। ये देखो आप, अ, सीधा फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, ये है, अ, हाइट पर, ये है डेप्थ पर, तो ये जो वैल्यू है वो सेम नहीं आती है, है ना। ये देखो यहाँ से मैं ये चीज़ बताना चाह रहा था, ये जो ग्राफ है यहाँ से देखो, यहाँ गैप ज़्यादा है, यहाँ गैप कम है, तो सेम जी की वैल्यू अलग अलग value of depth and height पर मिलेगी। ये डेप्थ है और ये हाइट है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर, फोर क्या है, one, statement one is correct but statement two is incorrect, ठीक है। वन बिल्कुल सही है, डिक्रीज होता है जब हम ऊपर जाएं या नीचे जाएं, ठीक है। Okay, next question. Okay, solenoid, solenoid पे बेस्ड है, आपको बताना है कि मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है। वेरी सिंपल क्वेश्चन, एक फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है बस, B equals to mu naught N I, सारे वैल्यूज रख दो ऐसा सिस्टम में, ठीक है। ये रहा सोल्यूशन, ये देखिए सारे वैल्यूज रख दिए, सॉल्व करने के बाद आंसर आ गया, सिंपल, ठीक है। Next question. Okay, so this question is on electric potential, ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक। तो देखो ये यूनिफॉर्म चार्ज इसमें गिवन है, तो सिंपल आपको पता होना चाहिए कि सारे के सारे इक्विडिस्टेंस जब होते हैं तो जब आप पोटेंशियल निकालते हो तो निकलता है sigma के बाई आर तो कांस्टेंट हो गया, बाहर आ गया, और सबका चार्ज जोड़ दो, छोटे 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 चार्ज अगर आप जोड़ते जाएंगे ऐसे बनता है, है ना, अगर आप फॉर्मूला पढ़े हो तो। तो आप लिखेंगे चार्ज को कैसे, लैम्डा इंटू लेंथ, लेंथ इसकी क्या हो गई, ये वाली लेंथ, ये लेंथ कितनी है, पाई इंटू आर, ठीक, और के की वैल्यू रख दो फोर पाई एप्सिलॉन नॉट और इधर आर, तो ये आर ये आर कैंसिल, पाई और पाई ये भी कैंसिल, तो lambda by four epsilon naught, ये हो गया एक के वजह से, एक में आर वन है एक में are to है, दोनों को जोड़ दीजिए, ठीक है। तो देखिए देखिए रेडियस पे तो डिपेंड ही नहीं कर रहा है, रेडियस तो कैंसिल ही हो गए, तो lambda by lambda by four epsilon naught, ये दो बार हो जाएगा, तो answer lambda by two epsilon naught, ठीक। चलो देखते हैं ऑप्शन टू, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से ऑप्शन आप मैच कर लीजिए, ये कैंसिल हो जाता है, टू आ जाता है। तो आइए देखते हैं आंसर में क्या दिया है, ठीक, बिल्कुल उसी तरह से सॉल्व किया गया है, क्यू वन के जगह lambda into pi R one, solve किए, रेडियस रेडियस कैंसिल, इनको ऐड करिए lambda by two epsilon naught, है ना, रेडियस पे डिपेंड नहीं कर रहा, ओके, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में देखिए, if the distance of the earth, देखो अर्थ सन की बात हो रही है और इसकी टाइम पीरियड की बात हो रही है, तो ग्रेविटेशन का केपलर्स लॉ, केपलर्स लॉ क्या कहता है, T square is proportional to R cube, ठीक। तो देखो आराम से दो प्लैनेट्स हैं अलग अलग रेडियस है, टाइम पीरियड को कंपेयर करना, देखो इसको सॉल्व कर रखे हैं, T square is proportional to R cube, है ना। तो इसके पावर को इधर भेज दिया गया। अब बताओ अर्थ की टाइम पीरियड एक साल है, ये ईयर है, ये क्या है, ईयर, और ये 2.83 ईयर है, है ना। क्वेश्चन को पढ़ो, 2.83 ईयर्स, तो ये भी यूनिट ईयर्स में ही है, ठीक है जी, कैंसिल हो गया। अब आपको बताना है कि रेडियस ऑफ that planet क्या होगा। क्वेश्चन आप पढ़ सकते हैं, है ना, क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ है, the distance of imaginary planet from the sun is, है ना। तो देखो कैसे कर रहा है सॉल्व, ओके। तो अब बस अननोन वैल्यू क्या है, आर, सॉल्व कर दो, बाकी तो मैथमेटिक्स है, है ना। हाँ हाँ, एक और चीज इसमें मुझे एक्सप्लेन करना है, जरा ध्यान से देखना। सॉल्व करते समय आप यहाँ पे उलझ जाओगे, 2.83 के पावर में टू बाई थ्री। तो मैं यहाँ सिखाना चाहता हूँ कि ऐसे कैलकुलेशन को डील कैसे करते हैं स्मार्टली। 2.83 को तुम क्या लिख सकते हो, 2.83 के पावर में टू बाई थ्री को सॉल्व करना है। तुम तो ऐसे ही उलझ जाओगे, अरे ये तो कैलकुलेटर दिया नहीं, कैसे करेंगे। तो मैं तुम्हें तरीका बताता हूँ, ट्रिक बताता हूँ, है ना, स्मार्ट कैलकुलेशन। 2.83 को तुम कह सकते हो कि 1.41 इंटू टू है, बिल्कुल कह सकते हैं सर, कोई दिक्कत ही नहीं है। अब 1.4 जो होता है उसको आप रूट टू कंसिडर कर सकते हो कि नहीं? हाँ हाँ, रूट टू कंसिडर कर लिया। अब two root two, two root two का मतलब कितना हो गया, एट। अब एट मतलब root eight, two root two मतलब रूट एट, तो रूट एट के पावर में टू बाई थ्री, अब सॉल्व हो जाएगा। रूट एट का स्क्वायर एट और एट का क्यूब रूट इज टू। देखा, तो 2.83 को मैंने कहां से कंसिडर किया, रूट टू से। रूट टू बनाया, रूट एट डाला, सॉल्व किया, ये रहा आंसर आपके सामने, ठीक है। ओके, तो ऑप्शन नंबर टू आ रहा है ना, ठीक है, ये है आंसर।
ठीक है जी, नेक्स्ट देखते हैं। फोटोन की बात हो रही है और आपको बताना है कि इसकी वेवलेंथ क्या होगी। सिंपल सा फॉर्मूला होता है, बस इसमें ध्यान ये रखना है कि एच आपको इस यूनिट में लेना है, है ना। तो एनर्जी का जो गैप होता है, दो एनर्जी लेवल्स के जो गैप होते हैं, है ना, ये एन इक्वल्स टू वन है और ये एन इक्वल्स टू फोर है, इसका जो एनर्जी गैप है डेल्टा ई, वही होता है एच सी बाई लैम्डा। ठीक है, तो एच सी की वैल्यू आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट सेकंड में लाना है, बस यूनिट का ध्यान रखना है। इसको अगर मैं आ, इसको यूनिट में इलेक्ट्रॉन वोल्ट में रखता हूँ, ठीक है, ये तो पता है हमें, इसकी वैल्यू आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट सेकंड में दी गई है, तो ये भी आप किसमें कन्वर्ट कर लीजिए। ये मीटर पर सेकंड थ्री इंटू टेन टू पावर एट मीटर पर सेकंड होता है, उसको कन्वर्ट कर लो नैनोमीटर में, क्योंकि सारे ऑप्शन नैनोमीटर में, तो इसको भी नैनोमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। बस इतनी ही कन्वर्जन काम करनी है। ठीक है, मैं दिखाता हूँ कैसे सॉल्व किया गया है। E four minus E one, तो ई फोर की value minus zero point eight five है, उसको माइनस करो इससे, सॉल्व करने पे इसका नंबर बन के आया ट्वेल्व पॉइंट सेवन फाइव। अब एच की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, ये लेना है आपको। मैंने क्या किया, three into ten to power eight तो था ही था, किसमें था ये, मीटर पर सेकेंड में, इसको मैं कन्वर्ट कर दिया नैनोमीटर में, तो नैनोमीटर करने के लिए किससे मल्टीप्लाई और करना पड़ेगा, नाइन से, तो नौ और आठ सत्रह हो गया नैनोमीटर पर सेकेंड। इसके अंदर क्या छुपा हुआ है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट और सेकेंड, सेकेंड और सेकेंड यहाँ से कैंसिल हो गए। अब ये इसकी भी यूनिट इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट इलेक्ट्रॉन वोल्ट भी कैंसिल हो गए, तो ये, ये जो आंसर आएगा वेवलेंथ, ये नैनोमीटर में आ जाएगा, है ना। बस सॉल्व कर लो, आंसर आ गया 94.1। ठीक है, और ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही। ठीक, ठीक है, आ, ये रहा क्वेश्चन करंट इलेक्ट्रिसिटी से। तो इसमें आप क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, देखिए क्या लिखा हुआ है। ये बेकार का क्वेश्चन है कि आप इसको सॉल्व करने बैठ जाएंगे, बिल्कुल करने की जरूरत नहीं है। आप देखिए दोनों में सेम रेजिस्टेंस है और वोल्टमीटर में भी सेम है, है ना, और सीरीज में लगे हुए हैं। तो ये डायग्राम मैं बना के दिखाता हूँ। ये देखो हंड्रेड ओम हंड्रेड ओम पैरेलल और इसके पैरेलल में फोर हंड्रेड फोर हंड्रेड है। डन है क्या? ओके। जब ये पैरेलल में है तो इसकी इक्विवेलेंट और इसकी इक्विवेलेंट तो हमेशा सेम ही आएगी ना। इसका मतलब हमेशा रेजिस्टेंस का रेशियो वन इज टू वन ही आने वाला है, तो वोल्टेज बराबर बराबर ही तो बटेगा। तो 90 का आधा कितना हुआ, 45। कुछ सॉल्व करने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। तो as resistance are same so equal division of potential, 90 by two forty five volt, that's all.
ठीक है, दो वेक्टर अगर परपेंडिकुलर हैं तो बताना है अननोन क्या होगा। तो आपको पता है दो वेक्टर परपेंडिकुलर होने से इनका डॉट प्रोडक्ट जीरो हो जाता है, और जब आप डॉट प्रोडक्ट जीरो करेंगे तो आई आई के साथ सॉल्व होगा, जे जे के साथ होगा, के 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 साथ सॉल्व होगा। ठीक, ये रहा सोल्यूशन, डॉट प्रोडक्ट कर दिया जीरो, तो इसकी कोएफिशिएंट मल्टीप्लाई हो गई, क्वाड्रेटिक बहुत बढ़िया बन गया। और ये तो मुझे दिख रहा है कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, यानी कि एम माइनस टू का होल स्क्वायर है, तो m equals to two, that's all. Alright, another very easy question, E M wave का क्वेश्चन है। ठीक है, इसमें दो इक्वेशन है और आपको बताना है ई और ई नॉट और बी नॉट में क्या रिलेशन होता है। तो आपको पता है इसकी जो एम्पलीट्यूड होती है उसका रेशियो वेव वेलोसिटी देता है। ठीक, ये रहा by theory of E M wave, E naught by B naught is wave velocity, that is omega by K. Cross multiply कर दो, इसको इधर इसको इधर। थर्ड ऑप्शन में देखो क्या आएगा, थर्ड ऑप्शन में है K times E naught is equals to omega times B naught. ठीक है, थर्ड ऑप्शन डन। ओके ऑलराइट, तो लॉजिक गेट की इक्विवेलेंट आपको बतानी है कि किससे मिलता जुलता ही है। तो आप कुछ नहीं, ट्रूथ टेबल बना लो, सारे इनपुट्स डाल के देख लो कौन से मैचिंग खा रहा है। ठीक है ना, तो ए और बी और वाई इनके अगर आप कॉलम बनाएं, ठीक है, तो zero one zero one zero zero one one zero zero, इसका मतलब ऑफ कर दो दोनों को। जब ऑफ करोगे तो यहां से करंट ऐसे आ सकता है ना, बिल्कुल पहुंच गया, ये तो करंट आ सकता है, तो आपको मिल गया वन। जब जीरो और वन है तो एक शॉर्ट है एक ओपन है, तब भी इधर से ही करंट आएगा क्योंकि ये ओपन है, है ना, तो वन आ गया। वन जीरो एक ही बात है, इसको क्लोज या उसको ओपन करो, करंट मिल गया। जब दोनों के दोनों क्लोज हो जाएंगे तो ये शॉर्ट हो जाएगा, देखो ये शॉर्ट हो जाएगा, शॉर्ट होते ही यहाँ ये बल्ब ग्लो ही नहीं करेगा, इसका मतलब ये जीरो हो गया। अब ये जो ट्रूथ टेबल है ये किससे मैच करता है, ये मैच करता है नैंड से। ठीक है, तो option number one truth table से आ गया value, done. Alright, next question है केटीजी पर। ठीक है ना, तो यहाँ पे सीपी और सीवी लिखा हुआ है ना, कांस्टेंट प्रेशर यानी कि सीपी और constant volume that is CV पर, तो उसका जो रेशियो है वो गामा वन और गामा टू है, उसका रेशियो बताना है, दोनों का रेशियो बताना है। तो ये तो बिल्कुल ही फॉर्मूला बेस्ड हो गया। तो मोनो एटॉमिक का, मोनो एटॉमिक का गामा क्या होता है, ये देखो, मोनो एटॉमिक का गामा हो गया फाइव बाई थ्री और डायटॉमिक का हो गया सेवन बाई फाइव। ये तो सबको पता है, टेबल में हमें सिखाया जाता है। बाकी मैथमेटिक्स है twenty five by twenty one, so option number one है ना, twenty five by twenty one, done है।
ओके, तो ये है अपना ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स रे ऑप्टिक्स है। कन्वर्ज हो रहा है एक पॉइंट पर, आपको बताना है कि ये सारी चीज़ें जो कलर्स अलग अलग होती है वो कौन से प्रिंसिपल पे बेस्ड है या कौन सा इसमें से रीजन है। तो आपको पता है क्रोमेटिक अब्रेशन होता है, क्रोमेटिक का मतलब कलर्स होते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब आप लेंस, लेंस में अलग सेवन कलर्स विबग्योर जब आप डालेंगे अलग अलग, तो सबकी वेवलेंथ अलग अलग होती है, तो अलग अलग वेवलेंथ का अलग अलग बेंडिंग होगा, क्योंकि अलग अलग इनकी फोकल लेंथ बनेगी। फोकल लेंथ जो होता है वो मीडियम पे डिपेंड करता है, अलग अलग वेवलेंथ का अलग अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, म्यू डिफरेंट होगा अकॉर्डिंग टू कॉचीज प्रिंसिपल, है ना। ये सब सारी बातें पता होनी चाहिए कि म्यू जो होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू लैम्डा होता है, वैसे पावर फोर होता है पर कोई बात नहीं, इनवर्स प्रोपोर्शन है। तो ये क्रोमेटिक अब्रेशन होता है, है ना, ये बिल्कुल थ्योरी बेस्ड है। ओके ठीक है, E M I electromagnetic induction, है ना, उस पर ये बेस्ड एक सिंपल सा प्रॉब्लम है। जब ये घूमेगा बच्चों तो आपको पता होना चाहिए कि अलग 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 रेडियस पे जा रहा है। तो एक काम करते हैं ना, यहाँ से x में जाकर के dx निकाल लेते हैं, dx। अब ये इस रेडियस में घूमता रहेगा, है ना, तो इसकी वेलोसिटी क्या होगी, इसकी वेलोसिटी ओमेगा इंटू आर होगी, ओमेगा एक्स हो गया, है ना। अब ये ऐसे घूम रहा है तो B L V motional E M F, B L V होता है, तो बी तो वही रहा, एल डी एक्स हो गया और वी कितना हो गया, ओमेगा इंटू आर। इसको करना है आपको इंटीग्रेट, ई एम एफ आ गया, ठीक है ना। कहाँ से, एक्स इक्वल्स टू जीरो से लेकर एल तक, बस कर दो सॉल्व, हो गया आंसर, है ना। तो ये देखो यहाँ पे सॉल्व किया गया ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। ऑलराइट, अल्फा पार्टिकल, ये, ये अल्फा पार्टिकल है, अल्फा पार्टिकल प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, इनकी सेम काइनेटिक एनर्जी है, तो बताना है डी ब्रोगली वेवलेंथ क्या होगी। सिंपल कॉन्सेप्ट बेस्ड है, आइए देखते हैं। लैम्डा होता है H by root two M K K E K मतलब काइनेटिक एनर्जी। अगर ये सेम हो गया तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू मास हो गया, मास जिसकी ज़्यादा वेवलेंथ उसका कम, तो ऑप्शन नंबर वन, ठीक है, ये आ गया ऑप्शन, है ना। ओके, अनदर असर्शन रीजन कुछ इस तरह से है कि स्टील, पढ़ लीजिए आप, कोई बड़ी बात नहीं है। तो इसका कॉन्सेप्ट बिल्कुल सही बात है कि इलास्टिक होता है स्टील बहुत ज़्यादा, जिसके कारण हम ब्रिज में यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन, स्टील इज़ मोर इलास्टिक, ठीक, तो ये हो गया फर्स्ट। ये बहुत कंसेप्चुअल, इसमें मैं क्या ही बता सकता हूँ, है ना, बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट बेस्ड है।
ओके, सो आइसोथर्मल का ग्राफ बनाना है, ये मैं अपने क्लास थ्योरी में भी वीडियो लेक्चर में बता चुका हूँ कि देखो आइसोथर्मल मतलब PV equals to nRT और T है कांस्टेंट, तो PV is equals to constant. Okay, तो P is inversely proportional to V हो गया, इसका मतलब जो ग्राफ है वो ऐसा बनेगा। लेकिन अगर और सारे अगर ग्राफ बनाते जाओ ऐसे तो इनका टेम्परेचर अलग अलग होगा, ठीक है। अब वन टू थ्री यहाँ पे गिवन है, थ्री ज़्यादा है वन से, तो ये एक्चुअल में कांस्टेंट है क्या, टेम्परेचर ही तो है, एन आर टाइम्स टेम्परेचर है, तो जितनी ज़्यादा वैल्यू उतना ज़्यादा कांस्टेंट, तो उतना ज़्यादा दूर होगा वो, है ना। तो टेम्परेचर जिसकी वैल्यू ज़्यादा वो दूर ज़्यादा, तो थ्री टू वन वाला ऑप्शन है ना। कौन सा दिख रहा है, ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री में आपको दिख रहा होगा, बिल्कुल मैच हो गया, है ना। तो ये है अपना थर्ड ऑप्शन, इस तरह से आंसर आता है। Okay, all right, A M F M television satellite communication, बेटा ये तो बिल्कुल फैक्ट्स हैं, है ना, ये सब एन सी ई आर टी में टेबल्स में बने हुए हैं, तो आप आराम से इसके जो ऑप्शंस हैं वो आप वहाँ थ्योरी से कनेक्ट कर सकते हो। इसमें मैं एक्सप्लेन क्या कर सकता हूँ, ठीक। तो ये तो हमारे कॉलम्स होते हैं, रोज होते हैं, इसमें सब कुछ पढ़ाया जाता है, ये यहाँ से होता है, यहाँ से होता है, ठीक। तो ऑप्शन आप मैच करा लीजिए, ऑप्शन नंबर वन आएगा, ठीक है, तो ये वाला मैच हो जाता है, ठीक, मिला सकते हैं आप। ओके, तो body of mass 200 gram is tied to spring और उसको स्प्रिंग कांस्टेंट दिया हुआ है, उसको घुमा रहे हैं, बताना इलोंगेशन और नेचुरल लेंथ का रेशियो क्या होगा, ठीक। तो चलो डायग्राम बना करके दिखाता हूँ मैं क्या हो रहा है इसमें। इनिशियली एल नॉट लेंथ था, अब वो इलोंगेट हो गया है, एल नॉट प्लस एक्स, ये एक्स है, ठीक है, एल नॉट प्लस एक्स हो गया है, ओके। और अब ये इसमें घूम रहा है, ऐसे ऐसे घूम रहा है, ठीक। तो इधर की ओर फोर्स क्या लगेगा, M omega square radius, radius कितना है, एल नॉट प्लस एक्स, और इधर की ओर क्या लगेगा, स्प्रिंग फोर्स, स्प्रिंग फोर्स कितना है, के एक्स, ठीक है। तो K x is equal to M omega square R, R कितना है ये रहा, ठीक। अब आपको सॉल्व करना है, कुछ नहीं, इसको ले आओ इधर, एक्स को ले आओ इधर, है ना, एक्स को ला करके डिवाइड कर दो दोनों से, इसको डिवाइड करोगे वन होगा और ये आपको निकाल के दे, देना था, वैल्यूज बस डाल दो, काम खत्म हो चुका है, ठीक है। सॉल्व करो, आंसर आ गया। रेशियो एक बार पढ़ लेते हैं, रेशियो लिखा हुआ है इलोंगेशन बाय ओरिजिनल, एक बार आप पढ़ सकते हैं क्वेश्चन में, then the ratio of extension to its natural length, ठीक है ना। ये देखो, तो ये रेशियो आ गया two is to three, option number three, third option done. Concept क्या था, आपको बस रेडियस देखना है और वो स्प्रिंग फोर्स उसको सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन प्रोवाइड करेगा या सेंट्रिपिटल फोर्स देगा, ठीक है, ओके।
ठीक है, तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ है और आपको रेशियो बताना है कि डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस का क्या होगा आफ्टर ट्रेवलिंग 10 सेकेंड। तो ये कॉन्सेप्चुअली है कि, अ, वीटी का ग्राफ जो नीचे वाला है एरिया, ये एरिया नेगेटिव हो जाएगा, नेगेटिव एरिया बनेगा ये, ठीक है ना। नेगेटिव किसके लिए? डिस्प्लेसमेंट के लिए। तो जब आप डिस्प्लेसमेंट लिखेंगे तो ये एरिया को माइनस करेंगे और डिस्टेंस लिखेंगे तो सेम वैल्यू को ऐड करेंगे, फिर रेशियो बता देना। कंसेप्ट तो इतना ही है। ये रहा सोल्यूशन। डिस्प्लेसमेंट हो गया एरिया, इसका एरिया, इसका एरिया और नीचे वाले को माइनस कर दिया, ठीक है, आ गया आंसर 16। डिस्टेंस में यही जो माइनस है वो प्लस बन जाएगा, ये आ गया 48। अब इसका रेशियो निकालो, 16 और 48 का क्या रेशियो होगा, 1:3, सिंपल, ठीक है। Okay, so integer type question हमारे पास इस तरह से है। आपको बताना है कि पावर कितना डिलीवर्ड होगा बाय द फोर्स, क्योंकि फोर्स जो है वो टाइम पे डिपेंड कर रहा है। तो पावर का आपको पता होना चाहिए कि वो होता है एफ डॉट वी, ठीक है। तो पावर हो गया एफ डॉट वी। अब देखो एफ का वेक्टर तो आपके सामने रखा हुआ है, आपको वी वेक्टर नहीं पता, तो वी वेक्टर निकालना पड़ेगा। वी कैसे निकालोगे? वी निकालेंगे एक्सेलरेशन को dt के साथ इंटीग्रेट करके, ये dv इंटीग्रेट हो जाएगा, है ना। तो जीरो टाइम पे जीरो और t टाइम पर v निकालना है, तो इधर तो v हो गया। A कैसे निकालोगे? A होगा फोर्स बाय मास, है ना, फोर्स बाय मास, ये एक्सेलरेशन हो जाएगा। क्योंकि वेक्टर है तो I और J के फॉर्म में ये बनेगा। तो मैं सॉल्व करके दिखा देता हूँ। देखो इसको आप मास से डिवाइड करो, मास 1 है तो जो यहाँ फंक्शन है वही इसमें भी फंक्शन आ जाएगा, ठीक। यहाँ सॉल्व करके रखा हूँ मैं, आपको बस इंटीग्रेट करना है। T D T I cap होगा, T square D T J cap होगा, 0 से 2 तक इंटीग्रेट कर दो, वी वेक्टर आ गया। एफ वेक्टर किस टाइम दिया है ना, टाइम 2 सेकेंड है, तो 2 यहाँ पे डाल देना है आपको, 2 यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद फोर्स को यूज करना है। ये हो गया, दोनों को डॉट कर दो, पावर आ जाएगा 100 वॉट, ठीक है, डन है। ओके, तो कन्वेक्स लेंस की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है और फोकल लेंथ है, ठीक है। जब उसको पानी में डाल देते हैं तो कितना चेंज हो जाएगा फोकल लेंथ में, ये बताना है आपको। तो पहले एयर में कितना है वो निकाल लेते हैं, फिर पानी में निकाल लेते हैं। तो लेंस मेकर फॉर्मूला पे क्वेश्चन है, refractive index of water given है, तो फॉर्मूला मैं लिख देता हूँ, one by F equals to mu minus one, यहाँ पर एयर के रिस्पेक्ट में है, विथ रिस्पेक्ट टू एयर, ठीक है। One by R one minus one by R two. अब वो बाई कन्वेक्स है या नहीं वैसे तो मेंशन नहीं था, पर कोई दिक्कत नहीं है, हमें यूज में वो नहीं लेना। मैंने इसको बराबर ले लिया, कोई दिक्कत नहीं है, टू बाई आर हो गया। तो दूसरे वाले में भी वही होगा, है ना। पर अब जब आप म्यू लिखेंगे तो विथ रिस्पेक्ट टू वाटर लिखेंगे तो four by three refractive index divide हो गया। यहाँ पे डिवाइड में क्या है, 1, क्योंकि आप एयर के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं। जब वाटर के रिस्पेक्ट में करेंगे तो उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिवाइड हो जाएगी, ठीक है। सॉल्व किया, इसको डिवाइड कर दिया मैंने, इन दोनों को डिवाइड कर दिया, तो ये, ये टर्म तो कैंसिल ही हो जाएंगे।
ठीक है। और अभी फोकल लेंथ निकल आएगा, एफ चला गया ऊपर, 18 आ गया नीचे, सॉल्व किया मैथमेटिकली 72 आया। अब क्योंकि ऑप्शन नहीं लिखा है तो जल्दीबाजी में बच्चों से गलती हो जाता है, क्योंकि हम तो फ्री हैं कोई भी नंबर पुट करने के लिए। तो 72 आंसर नहीं है, उसने कहा था चेंज कितना आया, तो पुराने वाले से माइनस करना पड़ेगा आपको, तो आंसर इज 54, ठीक है। ऑलराइट, तो एनर्जी कितनी रिलीज हो रही है ये बताना है आपको। आ, अगर इतने सारे फिजन जा रहे हैं तो, तो आपको बस पता करना है कि कितने एटम्स हैं। जितने एटम्स होंगे उतने न्यूक्लियस होंगे, जितने न्यूक्लियस होंगे उतने फिजन होंगे। तो ये क्वेश्चन तो मोल्स कॉन्सेप्ट पे बजी, बन गया है ना। मोल्स पहले निकालिए, तो 120 ग्राम है और इसकी मोलर मास 240 है, तो नंबर ऑफ मोल्स निकालिए, तो नंबर ऑफ मोल्स मिल गया इतना into Avogadro number, number of atoms आ गए। अब हर एटम से एनर्जी कितनी रिलीज हो रही है क्वेश्चन में गिवन है 200 mega electron volt, mega electron volt पर फिजन। एक फिजन होगा इतनी नहीं निकलेगी, कितने एटम्स हैं, इतने एटम्स हैं, मल्टीप्लाई कर दो, इतने मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ गया, सिंपल। ओके, तो एक सिलेंडर से आप, आ, आधे रेडियस और आधे लेंथ का कैविटी क्रिएट कर रहे हैं, तो उसकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया और पुराने वाले मोमेंट ऑफ इनर्शिया का रेशियो बताना है। तो moment of inertia of solid cylinder क्या होता है, M R square by two. तो शुरुआत में एम आर है, हो जाएगा सॉल्व, पर बाद में जब आप निकालोगे तो उसका मास पहले निकालना पड़ेगा बच्चों। तो मास निकालिए M R square by two पहले वाले का, बाद में मास हो गया density into volume into length. मैंने क्या किया, mass equals to density into volume, है ना। डेंसिटी रो छोड़ रखा है, वॉल्यूम क्या लिखेंगे सिलेंडर का, pi r square into L. तो पहले वाले में जो भी होगा, पर दूसरे वाले में क्या हो रहा है, दूसरे वाले में रेडियस आधी हो रही है, उसका स्क्वायर कर दिया आर बाई फोर, लेंथ आधी हो गई एल बाई टू। अब ये जो rho pi r square L है, यही तो एम है ना बच्चों, यही एम है देखो, तो इसके जगह एम रख दिए तो एम बाई एट हो गया, मतलब second mass is one eighth of previous mass. ये बस छोटा सा कॉन्सेप्ट था जो आपको याद रखना था, ठीक है। बस radius M R square by two, ये एम आर स्क्वायर बाई टू, इसका मास एम बाई एट और रेडियस आर बाई टू का स्क्वायर और बाई टू, अब रेशियो आ जाएगा। मतलब सीखना क्या इसमें, मास निकालना है, फिर फॉर्मूला लगा देना M R square by two, ठीक है। पर रेडियस भी आधी हो गई थी। डन, ओके।
कैपेसिटर पे बेस्ड क्वेश्चन है। आपको बताना है कि अगर मीडियम डालने के बाद उसमें चेंजेस किए जा रहे हैं, किस चीज़ की चेंज हो रही है? प्लेट बिकम्स ट्वाइस। क्या becomes twice? Separation becomes twice. ठीक है, बस क्वेश्चन पढ़ लो। अब देखो इसका सोल्यूशन कैसे बनाया गया। कैपेसिटेंस का फॉर्मूला लिखा गया A epsilon naught by D, medium डाल दिया के और सेपरेशन हो गया डबल। ठीक है, तो ए एप्सिलॉन बाई डी वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, उसके जगह सी लिख सकते हैं, तो के सी बाई टू हो गया। ठीक है, बाकी सारे वैल्यूज रख दो, सॉल्व हो गया, सिंपल। ठीक है जी, ओके। सो ये क्वेश्चन देख लो क्या लिखा हुआ है। आ, यहाँ पर एक ट्रायंगुलर लूप बन रहा है जिसकी साइड गिवन है और राइट एंगल ट्रायंगल है ये, बिल्कुल सही। उसमें करंट है और मैग्नेटिक फील्ड आपने स्विच ऑन कर दिया, तो बताना है फोर्स क्या होगा। ठीक, आइए डायग्राम को देखते हैं। इस तरह से कुछ बात है और इसमें मैग्नेटिक फील्ड इसके पैरेलल है, तो मैग्नेटिक फील्ड हो गया इसके पैरेलल। ठीक, तो फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों? I D L cross B, यही होता है। बी अगर यूनिफॉर्म है तो ये बाहर आ जाएगा, बाहर आने पे ये क्या बनेगा? I L vector cross B vector, L cross B करना है। मैग्नीट्यूड लिखोगे तो क्या बनेगा? I L B sine theta. Theta किसके बीच का एंगल है? एल वेक्टर और बी वेक्टर। एल वेक्टर देखो क्वेश्चन में गिवन है आपको, ये वाला साइड पे बताना है कितना फोर्स लग रहा है, तो ये वाला साइड एल वेक्टर ऐसे जाएगा और बी वेक्टर ऐसे जाएगा, तो इनके बीच का एंगल क्या आएगा? देखो ये अगर थीटा है, ये थीटा है, ये 90 है, ये 90 माइनस थीटा है तो 90 प्लस थीटा होना पड़ेगा इसको, है ना। तो आपको यहाँ लिखना है साइन 90 प्लस थीटा, वो क्या होता है? Cos theta. अब कॉस थीटा इस ट्राइंगल से लिखिए, cos theta is base upon hypotenuse, तो बारह बटा तेरह, बाकी तो सॉल्व भी करना है आपको। X बाई वन थर्टी के फॉर्म में बताना था, तो x इक्वल्स टू नाइन है ना। ये देखो answer is x by one thirty. Okay, तो इसको सॉल्व करो, आंसर आ गया नाइन। तो कॉन्सेप्ट क्या था? I L cross B magnitude, I B sine ninety plus theta. ठीक है, ओके डन। ऑल राइट, इसमें आपको बताना है कि मास क्या होगा अगर period of oscillation increases by one second. Period of oscillation increase हो रहा है एक सेकेंड से, तो एक काम करते हैं, मास जो हमने चेंज किया वो मैं दिखा देता हूँ। पहले तो क्वेश्चन पढ़ लो आप, है ना, फिर फॉर्मूले पे आते हैं। देखिए फॉर्मूला क्या है, two pi root under M by K, यही होता है टाइम पीरियड। ये लिखा है कि एक सेकेंड था पहले, रख दिया इक्वल्स टू वन, बाद में तुमने मास उसमें थ्री के जी ऐड कर दिए, थ्री के जी ऐड हो गया, है ना। पढ़ो क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, if mass is increase by three K G तो एम प्लस थ्री कर दो, इंक्रीज हो गया। Now the time period of oscillation increases by one second, increases by one second, इसका मतलब वन प्लस वन टू हो गया, तो टू हो चुका है। बस दो इक्वेशन डिवाइड कर दो, ऊपर वाला फैक्टर, ये पूरा फैक्टर जो है वो चला जाएगा। तो क्या बना, root M plus three by M, square करो, सॉल्व करो, एम की वैल्यू वन के जी आ जाएगी, है ना, सिंपल है। ओके ठीक है, करंट इलेक्ट्रिसिटी पे बेस्ड है ये क्वेश्चन, रेजिस्टेंस निकालना है आपको, है ना। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए कि अगर आप स्ट्रेचिंग करते हैं तो स्ट्रेचिंग करने से वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगी, वॉल्यूम कांस्टेंट, इसका मतलब A one L one equals to A two L two. अगर लेंथ बढ़ेगी तो एरिया घटना होगा, तो अगर लेंथ बिकम्स एन टाइम्स तो area becomes A by N times, ठीक है। तो रेजिस्टेंस क्या होता है, रो एल बाई ए। तो जब ये डिवाइड होगा तो बेटा एन ऊपर चला जाएगा, तो एन स्क्वायर हो गया। इसका मतलब resistance becomes N square previous times, ठीक है ना। ये यहाँ पे लिख रखा हूं मैं कि लेंथ कितने टाइम्स हो रहा है, चलो यहाँ देखते हैं, एन की वैल्यू निकालते हैं। तो 20% आपने इंक्रीज किया, तो 20% इंक्रीज करने पे लेंथ कितना हो गया, पुराना लेंथ प्लस 20% ऑफ पुराना लेंथ, तो जोड़ो तो कितना आया 1.2 एल नॉट, ठीक है। ये एल डैश है, उसको देखोगे ध्यान से तो 1.2 टाइम्स आ गया। तो एन की वैल्यू 1.2 है तो उसका स्क्वायर टाइम्स हो जाएगा, L becomes 1.2 N, R is N square R, तो उसका स्क्वायर कर दो 1.44। तो इंक्रीज कितना हुआ, अगर ये हो गया 1.44 तो इंक्रीज कितना हुआ 0.44, तो परसेंटेज कितना है 44%। सही है, बहुत फास्ट मैंने बताया इसको, कॉन्सेप्ट अगर आप पढ़े हैं तो ही हो पाएगा, है ना। ये सब मैंने अपने वीडियो लेक्चर में पढ़ा रखा है, आप चाहे तो मोशन के Motion Learning App में देख सकते हैं, ठीक है। आप ऐप डाउनलोड करके करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में देख सकते हैं इसको, बहुत सारे ट्रिक्स एंड टिप्स मिलेंगे आपको। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ऑल राइट, सो ये क्वेश्चन है कि long after the switch has been close, तो लॉन्ग टाइम में इंडक्टर क्या हो जाता है, शॉर्ट, तो सारे इंडक्टर को शॉर्ट कर दो, तो सारे रेजिस्टेंस पैरेलल में आ गए, तो R equivalent is R by three और ये है 12 वोल्ट, तो करंट कितना हुआ, एक रेजिस्टेंस है 12 का, तो बारह बटा तीन कितना हो गया, बारह बटा तीन चार, तो I is equals to V by R, that is another 3 ampere, ठीक है। तो आंसर क्या आ रहा है, 3। Short all inductor, R equivalent is this, current is 3 ampere, ठीक है, डन, ओके।
ठीक है, तो इस क्वेश्चन को देखिए, आ, ये एक थोड़ा सा कैलकुलेटिव था, इसीलिए इन्होंने इंटीजर टाइप में छोड़ रखा है कि if you know then you can do it, otherwise you leave it. Question पढ़ो, क्वेश्चन पढ़ लिया होगा। अब देखिए कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले तो टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला याद होना चाहिए, नहीं तो तुम्हें डिराइव करना पड़ेगा। अब टर्मिनल वेलोसिटी के फॉर्मूले में इसने चालाकी से क्या किया, पॉइज दे दिया है। अब पॉइज एसआई सिस्टम में नहीं होता, एसआई यूनिट नहीं होता, बाकी सारे एसआई यूनिट में है। देखो न्यूटन में चाहिए आंसर, तो इसको बेटा कन्वर्ट करना पड़ेगा एसआई सिस्टम में। तो आपको ये पता होना चाहिए वन पॉइज जो होता है वो 0.1 टाइम्स एसआई सिस्टम में जो यूनिट आती है, ठीक है ना, वो आएगा answer 0.1 times newton metre square second, ठीक है, ये एसआई सिस्टम में हो गया। ओके, तो ये आपको यूनिट में कन्वर्जन करना है बस, इसीलिए इसने क्या किया, पावर के फॉर्म में पूछा है, ज़्यादा कुछ नहीं। तो बच्चे गलती करेंगे, इसको भी एसआई सिस्टम में ले लेंगे तो गलती होगी होगी। तो चलो मैं दिखाता हूँ फॉर्मूला। फॉर्मूला तो ये हो गया, ठीक, सारे वैल्यूज रख दिए, पर ईटा में एक 0.1 का भी यहाँ पे प्रोडक्ट करना पड़ेगा, 0.1 को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। टर्मिनल वेलोसिटी आ गई मीटर पर सेकंड में। अब आपको ये पता होना चाहिए होता है सिक्स पाई ईटा, आ, ये नहीं, six pi eta R V, ये होगा, ठीक है। फोर्स क्या होता है, six pi eta R V T, V T मतलब टर्मिनल वेलोसिटी। ये हो गया विस्कस फोर्स या ड्रैग फोर्स। क्वेश्चन में देखो क्या पूछा गया, the viscous force on the ball is, तो स्फेरिकल है, तो स्फेरिकल स्टोक्स लॉ में हमने पढ़ रखा है ये, है ना, तो six pi eta R V T, सारे वैल्यूज डालो, सिक्स पाई ईटा में 0.1 मल्टीप्लाई हुआ, ठीक है, और आर, आर देखो मिलीमीटर में होगा, 1 मिलीमीटर, तो 1 मिलीमीटर को कन्वर्ट कर दिया गया ten to power minus three metre, okay, R हो गया, और टर्मिनल वेलोसिटी यहाँ से आ गई, और टर्मिनल वेलोसिटी आ चुका है, ये 18 नहीं है, इसको करेक्ट कर लीजिए, 2 है, ठीक है ना। इसको सॉल्व करो, ये 3696 नंबर बन के आता है। टेन टू दी पावर क्या दिख रहा है आपको, ten to power minus seven, therefore x is equals to seven, answer क्या आ गया, 7, ठीक है। तो सीखना क्या बच्चों, सीखना ये है कि जो पॉइस है उसको एसआई सिस्टम में लाना पड़ेगा। टर्मिनल वेलोसिटी आ गई, इस फॉर्मूले में रख दो, सॉल्व करने के बाद ten to power minus seven के फैक्टर में आ रहा है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे वीडियो सोल्यूशन एंड होता है, मिलते हैं किसी और वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए see you, tata, bye bye, take a good care of yourself.
आशा करता हूँ हमारे टॉप एजुकेटर का यह लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है और सही बताऊँ तो पुण्य भी मिलता है। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.